Hello guys, welcome back to micro online service Aastha. दोस्तों आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं rashtriya military school के बारे में, जिसके फॉर्म आवेदन स्टार्ट हो चुके हैं। तो यहाँ पर देखेंगे कक्षा छठी और कक्षा नौवीं के लिए यहाँ पर फॉर्म आवेदन स्टार्ट हो चुके हैं। इसमें योग्यता क्या रहेगी, आयु क्या रहेगी, किस प्रकार से आपका Syllabus रहेगा, तमाम पूरी जानकारी मैं आपको एक्स वाई जेड करके दिखाऊंगा। रजिस्ट्रेशन भी आपको कंप्लीटली दिखाने वाला हूं। तो चलिए यहाँ पर शुरुआत करते हैं। चलिए यहाँ पर आपके सामने कुछ इस प्रकार की प्रोस्पेक्टेशन पूरी आपको देखने को मिल जाएगी। मैप के द्वारा आपको ये देखने को मिल जाएगा कहाँ कहाँ पर यहाँ पर आपका जो सेंटर है, इसके rms के जो जो सेंटर है वो मैप के द्वारा भी यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। चलिए यहाँ पर हम सबसे पहले आपके जो Notification है, मतलब एग्जाम कब से कब तक आपका फॉर्म चलने वाले हैं। चलिए सबसे पहले आपका जो फॉर्म है सिक्स क्लास और नाइन्थ क्लास के 21 अगस्त से प्रारंभ हो चुके हैं और 19 सितंबर 2024 तक आपके जो फॉर्म है वो चलने वाले हैं। इसके बाद में आपकी जो एग्जाम डेट की बात करें तो एग्जाम डेट अभी तक कोई Notification नहीं है। जब भी आएगा आपका एसएमएस या फिर ईमेल के द्वारा आपको नोटिफाई कर दिया जाएगा। अब सबसे पहले हमें देख लेना है Reservation क्या है, Reservation किस प्रकार से इसमें दिया जाता है। School reservation seat category mention below, ठीक है। तो यहाँ पर 70% reserve category toward the service of retired retired officer अगर कोई भी हो, जैसे आर्मी के हैं या फिर नेवी के हैं या फिर एयरफोर्स के, कोई भी आर्मी रिटायर या फिर नेवी या फिर एयरफोर्स के कोई भी व्यक्ति जो रिटायर्ड ऑफिसर है, उनके अगर बालक बालिका कोई है तो आप यहाँ पर 70% तक का इसमें Reservation दिया जाएगा। 30% का Reservation सीट रिजर्व दिया गया है किसके लिए, किसी भी सर्विस जो रिटायर्ड रहते हैं, जैसे आर्मी, एयरफोर्स या कोई भी नवल, इनमें से कोई सा भी हो, नेवी में से। तो यहाँ पर सिविलियंस के लिए जो भी है उनको आपको 30% के सीट Reservation दिया जाएगा। 27%, 15% और 7.5% तक का reserve category OBC, non creamy layer, ST और एससी कैंडिडेट के लिए रखा गया है। दोस्तों यहाँ पर 50 सीट शहीद की फैमिली के लिए रखा गया है कि जो अगर कोई भी शहीद हो गए हैं उनके लिए, उनकी फैमिली में से कोई भी बालक बालिका है उनको अगर पढ़ाना है तो यहाँ पर इस स्कूल में उनको 50 सीट अलग से रिजर्व दी जाएगी। यहाँ पर हम बात करते हैं 10% सीट और टोटल 30 वैकेंसीज जो दी जा रही है वो ओनली गर्ल्स कैंडिडेट को अलग से दिया जाएगा। चलिए इसके बाद में एलिजिबिलिटी की बात कर लेते हैं, Education क्या रहेगी वो भी समझ लीजिए। अब Education की बात करें तो Education में आप कौन लोग इसमें फॉर्म भर पाएंगे वो देख लीजिएगा। सिक्स क्लास की बात करें तो वो बच्चा या बालक या बालिका जो इस वक्त फिफ्थ क्लास में पढ़ाई कर रहे हैं, मतलब पढ़ रहे हैं, वो rashtriya military school में एडमिशन के लिए एलिजिबल रह पाएगा। बात करते हैं यहाँ पर नाइन्थ क्लास के लिए बच्चे की बात करें तो उसमें भी एट्थ क्लास में गवर्नमेंट या फिर रिकॉग्नाइज स्कूल से आप कहीं से भी पढ़ाई कर रहे हैं तो आप यहाँ पर rashtriya military school में फॉर्म भर पाएंगे। अब सबसे इम्पोर्टेंट बात रहती है एज की। Boys and girls age between 10 to 12 year, मतलब 10 से 12 साल की एज आपकी होनी चाहिए तो ही आप फॉर्म भर पाएंगे। 31 मार्च 2025 को कैलकुलेशन किया जाएगा आपकी एज, और कब से कब तक के बीच में होनी चाहिए वो देख लीजिएगा। बोर्न बिटवीन मतलब 1 अप्रैल 2013 से लेकर के तो 31 मार्च 2015 के बीच में अगर आपकी डेट ऑफ बर्थ है, मतलब आपकी डे, डेट ऑफ बर्थ है इसमें, तो आप यहाँ पर फिफ्थ क्लास के लिए मतलब सिक्स क्लास वाले फॉर्म के लिए आप आवेदन कर सकेंगे। और यहाँ पर हम बात करते हैं कि अगर आपका 13 से लेकर 15 साल की उम्र है और 31 मार्च 2025 तक आपका कैलकुलेशन किया जाएगा, और यहाँ पर आपकी जो एज है 1 अप्रैल 2010 से लेकर 31 मार्च 2012 तक है, तो आप यहाँ पर नाइन्थ क्लास वाले जो फॉर्म है उसमें आप आवेदन कर सकेंगे military school के लिए। चलिए ये डेट की बात हो गई है, आगे बढ़। अब आपका जो Syllabus है उसे बड़ा ही ध्यानपूर्वक समझिएगा। यहाँ पर आपका जो Syllabus है वो किस प्रकार से लिया जाएगा, देखो सीईटी रिटन एग्जामिनेशन के द्वारा आपकी फिफ्थ, सिक्स्थ क्लास और नाइन्थ क्लास की एग्जाम ली जाएगी। किस प्रकार से किया जाएगा, ओएमआर सीट के द्वारा आपकी एग्जामिनेशन किया जाएगा। चलिए यहाँ पर हम बात करते हैं सब्जेक्ट की, तो ये सब्जेक्ट आपके सामने दिया गया है। मैक्सिमम मार्क्स कितने रहते हैं आपके 50 मार्क्स रहेंगे, और क्वालिफाई के लिए आपको कितने नंबर लाने रहेंगे, 35% आपको लाना रहेगा। इंटेलिजेंट टेस्ट की बात करें तो इसमें भी आपका 50 आपका टोटल मार्क्स रहेंगे और इसमें आपको 40% मार्क्स लाना रहेगा। मैथमेटिक्स की बात करते हैं तो इसमें भी आपका 50 टोटल नंबर रहेंगे, उसमें से आपको 40% लाना रहेगा। जनरल नॉलेज और करंट अफेयर्स की बात करें तो इसमें भी 50 आपका टोटल मार्क्स रहेंगे और आपको 40% लाना रहेगा। यहाँ पर देखेंगे इंटरव्यू की बात करें तो इसमें 20 नंबर का अलग से, 20 नंबर का अलग से इंटरव्यू रखा गया है। अब बात करते हैं नाइन्थ क्लास की। नाइन्थ क्लास में दोस्तों थोड़ा सा अलग पैटर्न रहता है। देखिए पेपर वन, पेपर टू और इंटरव्यू, तीन पैटर्न होता है इसमें। सबसे पहले हम पैटर्न वन को समझते हैं तो यहाँ पर इंग्लिश, हिंदी और सोशल साइंस ये यहाँ पर दिया गया है। इंग्लिश 50 मार्क्स का है, हिंदी 20 मार्क्स का है और सोशल साइंस आपका 30 मार्क्स का। टोटल बात करें तो यहाँ पर टोटल मार्क्स आपका जो दिए गए हैं वो 100 मार्क्स के रहेंगे। इसमें से मिनिमम रिक्वायर्ड पासिंग के लिए आपको 50% लाना जरूरी है। इसके बाद में पेपर टू की बात करें तो पेपर टू में यहाँ पर दिया गया है मैथमेटिक्स और साइंस, तो साइंस में और मैथमेटिक्स में दोनों में 50-50 आपको मार्क्स रखे गए हैं। यहाँ पर टोटल मार्क्स की बात करें तो इसमें 100 मार्क्स रहेंगे और आपको 50% लाना रहेगा। देखिए इसमें इंटरव्यू की बात करें नाइन्थ क्लास के लिए तो इसमें 50 मार्क्स अलग से रखा गया है। चलिए आगे बढ़ते हैं। चलिए हम यहाँ पर बात कर लेते हैं दोस्तों Scholarship के लिए। तो Scholarship भी इसमें मिलता है 50% आपको यहाँ पर नॉन इंटरडाइट कैडेट के बात करते हैं तो इसमें यहाँ पर आपको Scholarship भी मिलती है और Scholarship कौन सी वाली रहेगी वो समझ लीजिएगा। School are awarded means cum merit के द्वारा आपकी एक टेस्ट लिया जाएगा। टेस्ट कौन लेगा ये समझ लीजिए, आर्मी हेडक्वार्टर में ही आपका टेस्ट लिया जाएगा, Scholarship अवार्डेड भी आपको वहीं से मिलेगा। अब बात करते हैं कि आप किस प्रकार से कंडीशंस क्या रहेगी वो समझ लीजिए, रूल्स क्या रहते हैं वो समझ लीजिएगा। सबसे पहले हम बात करते हैं ऐसे स्टूडेंट जिनके पेरेंट्स की इनकम कम से कम तीन लाख से कम है तो और उनकी फाइनेंशियल इनकम जो है तीन लाख से कम है तो आप इस Scholarship में यहाँ पर एलिजिबल रह पाएंगे। दूसरी बात करते हैं, अगर मान लो तीन लाख से ऊपर अगर इनकम है लेकिन साढ़े चार लाख से कम है तो यहाँ पर आपकी जो फीस है वो हाफ रेट पे आपसे चार्ज किया जाएगा। ठीक है, इसके बाद में यहाँ पर आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पर आपको डिसिप्लिन से लेकर के तो टेक्स्ट स्टेशनरी से लेकर तमाम पूरी जानकारी दी जाएगी। मैं आपको ये जो पूरी प्रोसेस है, जो आपका जो प्रोस्पेक्टस का जो पूरा सिस्टम वो है, लिंक है, मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से आप आराम से देख लीजिएगा, पूरी प्रोसेस को आप अच्छे से समझ लीजिएगा। तो दोस्तों इसी प्रकार की वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। धन्यवाद आप सभी का वीडियो देखने के लिए। आपका दिन शुभ रहे।